Hello and welcome back. तो चलिए हम लोग कंटिन्यू करते हैं अपने GameDevelopmentTutorial को। और लास्ट टाइम हम लोगों ने काफ़ी कुछ यहाँ पे बना लिया था, हमारा ये प्लेयर आगे की ओर मूव भी कर रहा था। आज मैं समझाता हूँ कि हम लोग एक्चुअली में गेम कैसा बनाने वाले हैं। तो मैंने एक डेमो के लिए, एग्जांपल के लिए ये गेम देखिए आप। तो कुछ इस टाइप से हमारा प्लेयर लेफ्ट राइट मूव करेगा और आगे कुछ ऑब्स्टिकल्स आते रहेंगे। Then आप अगर सही ऑब्स्टिकल से टकराएंगे तो वो आपके स्कोर में काउंट होगा और गलत से टकरा गए तो वो वहाँ पे आपका गेम ओवर हो जाएगा। कुछ इस कॉन्सेप्ट पे बनाएंगे। क्योंकि हमारा ये फर्स्ट गेम है तो इतना ज़्यादा एनिमेटेड तो हो सकता है आप ना बना पाए, बट हाँ आपको एक आइडिया लग जाएगा एक गेम कैसे बनाया जाता है। तो आइए हम लोग आज देखते हैं कि ये जो हमारा प्लेयर है, ये हमारा प्लेयर है, इसको हम लेफ्ट और राइट कैसे मूव कर सकते हैं बाय यूजिंग our keyboard. जो हमारे कीबोर्ड होते हैं ना, लेफ्ट और राइट की, अभी हम उसका यूज करके बनाएंगे। और आप आगे एंड्रॉयड फोन के लिए भी लेफ्ट स्क्रीन और राइट रोटेशन से भी बना सकते हैं, वो तो हम आगे के कॉन्सेप्ट से देखेंगे। अभी हम लोग कीबोर्ड का यूज करते हैं कि लेफ्ट की और राइट की का यूज करके अपने प्लेयर को कैसे मूव कराया जा सकता है। तो इसके लिए हम लोग स्क्रिप्ट पे आते हैं, और यहाँ पे जो हमारा अपडेट फंक्शन है इसके अंदर एक इफ की कंडीशन लेते हैं। If input की इनपुट डॉट गेट की, आपको की गेट करना है और कौन सी गेट करना है, key code dot left arrow, left arrow. Then आप इसको ब्रेसेस में रख दें। अब इसके अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं, जिस तरीके से अपना ये ट्रांसफॉर्म किए थे ना, ये वाला, ये हम लोग जेड एक्सिस पे ट्रांसफॉर्म किए थे और अभी हमें क्या करना है, एक्स एक्सिस पे करना है। आप इसे ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन और उस पोजीशन में चेंज अगर इस तरीके से करेंगे तो जब भी हम लेफ्ट एरो दबाएंगे तो जेड एक्सिस पे चेंज हो रहा है। बट हमें चेंज कहाँ पे चाहिए, अभी चाहिए अगर मैं इस प्लेयर पे क्लिक करूं तो देखिए ये एक्स एक्सिस है। जब ये इस साइड में आएगा तो हमारे एक्स पे चेंज हो रहा है और जब इस तरफ आ रहा है तो भी एक्स पे हो रहा है। यानी कि बाय डिफॉल्ट ये जीरो पे है और जीरो से राइट साइड में प्लस और लेफ्ट साइड में माइनस की ओर इसमें चेंजेज हो रहे हैं। तो इस चेंज को हमें क्या करना है कि डायनेमिकली करना है by using our keyboard. By default इसको जीरो रखते हैं।
अब आते हैं, तो अभी ये जो चेंज हम कर रहे थे ये जेड एक्सिस पे कर रहे थे, लेकिन इसको हमें कहाँ पे करना है, एक्स एक्सिस पे करना है। और बाकी की डायरेक्शन में अब यहाँ पे भी कुछ थोड़ा सा करेक्शन आप समझ सकते हैं कि जो हमारा मेन ट्रांजैक्शन डॉट पोजीशन ये रहा, इस पोजीशन में केवल एक्स एक्सिस में चेंज होगा, जेड और वाई में कोई भी हम चेंज नहीं कर रहे हैं। तो अगर अभी हम देखें, चूंकि हमने लेफ्ट एरो प्रेस किया है और लेफ्ट एरो पे देखते हैं एक बार ये किधर जाता है। एक बार हम लोग Unity पे आते हैं और इसको रन करते हैं। Wait a second, yes, यहाँ पे हमने एक एक्स्ट्रा कॉमा रख दिया है जो कि एरर है। तो जब भी कुछ भी एरर आएगा तो आपको ये बता ही देगा आपका कंपाइलर। तो यहाँ पे एरर आ गया तो ये फिर से फेच कर रहा है। ठीक है, अभी हम इसको रन करते हैं। अब हम लेफ्ट की प्रेस कर रहे हैं तो देखिए राइट में जा रहा है, है ना, और ये नीचे भी गिर गया है तो उसको भी सही करेंगे। जैसे ही हम लोग इसे रन कर रहे हैं तो ये लेफ्ट की ओर ना जाके राइट की ओर जा रहा है। क्यों जा रहा है? क्योंकि हमने यहाँ पे क्या कर दिया है, प्लस। आप इसको अगर माइनस कर दें तो ये अब लेफ्ट की ओर जाएगा। तो इसको फिर से रन करते हैं और अब अगर हम लेफ्ट दबाएं तो देखिए ये लेफ्ट साइड में आया और ये नीचे चला गया, तो उसकी कोई बात नहीं है, उसको भी हम लोग आगे सही करेंगे। बट अभी हमारा एक कॉन्सेप्ट तो क्लियर हुआ कि लेफ्ट की पे ये लेफ्ट साइड में आ रहा है, then ये आगे आगे मूव होता चला जा रहा है। बट हमें अरे ये राइट की पे भी राइट साइड आना चाहिए, तो उसके लिए भी आपको सिंपली कुछ नहीं, इसको कॉपी कर लीजिए और दोबारा से एक इफ की कंडीशन बनाइए और लेफ्ट एरो की जगह अब की बार आप क्या करेंगे, राइट एरो कर देंगे। और राइट एरो ये हमने माइनस किया था, अब आप इसमें प्लस कर दीजिए, तब ये राइट साइड में मूव कर जाएगा जब भी कोई आपकी राइट की प्रेस होगी। अच्छा, एक राइट की प्रेस होगी। तो आइए इसको देखते हैं क्या ये वर्क कर रहा है। ठीक है, इसको रन करते हैं यहाँ से। अब अगर हम राइट प्रेस कर रहे हैं तो राइट में जा रहा है, लेफ्ट प्रेस कर रहे हैं तो लेफ्ट में आ रहा है। फिर से हम इसको एक बार रन करके देखते हैं। देखिए जब हम लेफ्ट में प्रेस कर रहे हैं तो लेफ्ट में जा रहा है, राइट में प्रेस कर रहे हैं तो ये राइट में जा रहा है। तो कुछ यही कॉन्सेप्ट थे हमें चाहिए थे। तो ठीक है, अभी हमने ये चीज़ तो अचीव कर लिया है कि लेफ्ट और राइट में मूवमेंट होने लग रहा है, बट हमारा प्लेयर इस एक पोजीशन के बाद, प्लेन के बाद बाहर चला जा रहा है। जो हमारा ग्राउंड है अगर इससे बाहर जाता है तो ये नीचे की ओर गिर जाता है। तो हमें यहाँ पे एक चीज बना लेनी चाहिए, मैक्सिमम लेफ्ट और मैक्सिमम राइट की कंडीशन को यहाँ पे यूज करके इस चीज को सॉल्व किया जा सकता है। तो हम लोग आते हैं अपने स्क्रिप्ट पे और यहाँ पे हम लोग वेरिएबल बना सकते हैं, पब्लिक बना ले या प्राइवेट बना ले। मैं बनाता हूँ प्राइवेट और इसका नाम देते हैं मिन एक्स और इसमें कुछ वैल्यू देंगे। अभी मैं बाय डिफॉल्ट 0 डाल रहा हूँ। Then फिर इस पे हम एक और वेरिएबल बनाते हैं प्राइवेट और मैक्स एक्स इक्वल टू 0। अब हमारा मैक्सिमम एक्स और मिनिमम एक्स क्या होगा ये चीज देखने के लिए हमें आना पड़ेगा प्लेयर पे, और यहाँ पे हम अगर आ जाएं एकदम साइड में तो आप देखिए ये लगभग 4.45 तक जा रहा है और इधर भी वही 4.45 तक ही आएगा। तो मैं इसकी एक मिनिमम वैल्यू जो है वो -4.45 दे देता हूँ और इस पे +4.45 दे देते हैं। अब इस चीज को यहाँ पे मैं इस चीज को हटा देता हूँ, इसकी अब अपने को जरूरत नहीं है। I hope आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे कुछ और कंडीशंस बनाते हैं। सबसे पहले अपने ये जो हमारा ट्रांसफॉर्म है ये एक वेक्टर होता है ना, इसको हम लोग रिसीव करते हैं एक वेक्टर फॉर्मेट में। तो यहाँ पे ले लेते हैं वेक्टर 3 और इसका नाम देते हैं प्लेयर पोजीशन, और इसके अंदर हम लोड करते हैं अपने ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन को। ठीक है, ये वेक्टर 3 जो हम लोगों ने न्यू वेक्टर बनाया था वही एक वेरिएबल यहाँ पे लेके एज अ प्लेयर पोजीशन हमने रिसीव कर लिया। अब क्या करेंगे, इसमें एक इफ की कंडीशन लेंगे और इस प्लेयर पोजीशन को चेक करेंगे किसके, प्लेयर पोजीशन डॉट एक्स को, यानी एक्स एक्सिस को हमें चेक करना है। तो एक्स ये हमारा लेस देन होना चाहिए मिनिमम एक्स से, मिनिमम एक्स से जो हमने मिन एक्स बनाया है। I think हमको इसे पब्लिक रखना पड़ेगा, तो इसे पब्लिक रख देते हैं। लेस देन होना चाहिए हमारे मिन एक्स से। अगर ऐसा होता है तभी हमारे प्लेयर डॉट पोजीशन में चेंज होगा। अगर ऐसा होता है तब क्या करेंगे हम, प्लेयर डॉट पोजीशन एक्स, यानी कि जो हमारे प्लेयर की एक्स पोजीशन है उसको हमेशा मिनिमम एक्स सेट कर देंगे। जब भी इस प्लेयर की पोजीशन हमारी इस मिनिमम वैल्यू से कम हो जाएगी, that means -4.45 से कम हो जाएगी, तो इसकी ऑटोमेटिकली वैल्यू कितनी सेट हो जाएगी, मिनिमम एक्स, यानी हमेशा यही सेट हो जाएगा। इसी तरीके से हम लोग अपने मैक्स एक्स के लिए भी कर सकते हैं कि if player dot position dot x greater हो रहा है हमारे मैक्स एक्स से, तो प्लेयर डॉट Player position dot x equal to हमारा मैक्स एक्स हो जाएगा। और हमारा जो ये ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन है, ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन है, इसको सेट कर देंगे transform dot position equal to, अभी हम क्या ले लेंगे, प्लेयर पोजीशन। तो बस इतना करने के बाद अगर आप रन करें तो I hope इसको बाय डिफॉल्ट 0 कर देते हैं ताकि ये शुरू में बीच में रहे। Then इसको हम रन करते हैं। I think कुछ एरर है इक्वल टू का, let me check. Okay, तो यहाँ पे हमने इसको डिफाइन नहीं किया कि ये किस टाइप का वेरिएबल है, तो सिंपली इसको हम डिफाइन कर देते हैं। इसको एज अ फ्लोट वैल्यू हम डिफाइन करते हैं। तो यहाँ भी फ्लोट डालना है और यहाँ भी आप फ्लोट डाल दें, सेव कर दें। Then यहाँ पे आए, कंपाइल होने दें और ये बोल रहा है फ्लोट यूज एफ। ओके, तो हम लोग इसकी वैल्यू में एफ भी डाल देंगे, क्योंकि फ्लोट वैल्यू में हमें एफ होना होता है, इसीलिए हम लोग यहाँ पे 10f use करते थे ना। तो ये फिर से फेच होने देते हैं और I hope ये सही हो जाएगा अब। यस, तो अब ये हमारा रेडी है। और अगर अब हम इसे रन करते हैं तो हम इसको लेफ्ट और राइट से देखिए, अब ये नीचे हमारा प्लेयर मूव करके नहीं जा रहा है। तो यही हमें चाहिए था और हमने इसे अचीव कर लिया है। बट ये थोड़ा सा स्मार्ट वे नहीं है, तो हम लोग आते हैं कुछ स्मार्ट वे पे इसको बनाते हैं। तो इसके लिए हम लोग आ जाते हैं अपने स्क्रिप्ट पे, और इस टाइप से जो हमने कोडिंग की है ना, ये थोड़ा सा लेंदी हो जाता है। इसकी जगह पे हम लोग mathf.clamp का यूज करके बहुत ही स्मार्टली इसको बना सकते हैं। mathf.clamp Unity का इनबिल्ट एक मेथड है जिसके थ्रू हम लोग मिन एक्स और मैन एक्स को वैलिडेट कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं हम लोग इसको कैसे करेंगे। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, जो हमने ये प्लेयर पोज बनाया है, प्लेयर पोजीशन डॉट एक्स को इक्वल टू कर देंगे मैथफ से, mathf dot clamp. Mathf dot clamp क्या करता है कि ये तभी वैल्यू को रिटर्न करेगा जब कंडीशन ट्रू होगी। तो प्लेयर डॉट पोजीशन को ये चेक करेगा मिनिमम एक्स से और मैक्सिमम एक्स से। अगर ये होता है तो हमारा प्लेयर पोज डॉट एक्स को अपडेट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो हम इस चीज को हटा सकते हैं और जो हमने इतने सारे कोडों को बनाया था वो हमारा simply one line of code में भी हो सकता है। इसको सेव करते हैं और Unity पे आते हैं, then इसको रन करते हैं। रन करके देखते हैं क्या ये अभी भी वर्क कर रहा है।
तो यस देखिए ये अभी भी नीचे नहीं जा रहा है। तो हमारा लेफ्ट राइट का मूवमेंट एकदम परफेक्टली हो गया है। देखिए इस समय ये हम कितना भी दबा दें ये नीचे नहीं जाएगा और ये परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ में आ गया होगा कि हम किसी भी प्लेयर को लेफ्ट राइट कैसे मूव कराएंगे। सो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। So thanks for watching, keep learning guys and do not forget to like, share and subscribe.